हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे exercise 2.2 का Question number-5। तो Question number-5 क्या कहता है, फाइंड ए वाला पार्ट कहता है one by two of first है 24, सेकंड है 46। यहाँ पे ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, यानी कि हमें वन बाई टू को मल्टीप्लाई करना है पहले 24 से और फिर 46 से। तो ए वाले पार्ट से स्टार्ट कर लेते हैं, सॉल्यूशन ए। तो यहाँ पे पहले वाले का अगर हम देखें one by two of twenty four, तो ये क्या आ जाएगा, यहाँ पर हम इसको इसके साथ डिवाइड कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, यानी ट्वेल्व आ जाएगा। सेकंड वाला देखते हैं, one by two of forty six, ये क्या आएगा, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, ट्वेंटी थ्री। तो इस तरह से हम फर्स्ट वाले का one by two find out कर सकते हैं और सेकंड वाले का भी। अब आते हैं हम बी वाले पार्ट पे। तो बी वाला पार्ट क्या कहता है, two by three of eighteen twenty seven. तो यहाँ पे पहले हमें इसका two by three find out करना है, तो two by three into eighteen, ये क्या आ जाएगा, थ्री सिक्स जा एट्टीन, इसको इसके साथ डिवाइड कर सकते हैं, और टू इंटू थ्री ये क्या हो जाएगा, सिक्स। इसका अगर हम two by three find out करें तो क्या आएगा, two by three into twenty seven. यहाँ पे ट्वेंटी सेवन को थ्री से डिवाइड कर देंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, नाइन टू जा एट्टीन, तो यहाँ पे आ जाएगा एट्टीन। अब आते हैं हम नेक्स्ट वाले पार्ट पे। तो यहाँ पे ये क्या दे रखा है, सी वाला, थ्री बाई फोर ऑफ पहला पार्ट है सिक्सटीन, दूसरा है थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे थ्री बाई फोर अगर हम सिक्सटीन का फाइंड आउट करें, सी वाले का first part three by four into sixteen, तो ये क्या आएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन और थ्री फोर जा ट्वेल्व। सेकेंड वाला देखते हैं, इसका अगर हम देखें तो three by four into thirty six. अब यहाँ पे ये मल्टीप्लिकेशन में तो इसको हम फिर डिवाइड कर सकते हैं, फोर का टेबल पढ़ें तो फोर वन ज़ा फोर, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, और यहाँ पे ये थ्री को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी सेवन। अब आते हैं हम नेक्स्ट वाले पार्ट पे। तो यहाँ पे ये डी वाला किस तरह से दे रखा है, four by five of twenty thirty five. तो यहाँ पे पहले हम फोर बाई फाइव निकालेंगे ट्वेंटी का, तो ये क्या आ जाएगा, फोर को ऐसे लिखा रहने देते हैं, यहाँ पे फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा फोर इंटू फोर, ये आ जाएगा सिक्सटीन। ये तो हो गया पहला वाला पार्ट। अब अगर हम सेकंड वाला पार्ट देखें तो four by five of, of का मतलब into thirty five, five seven ज़ा थर्टी फाइव और सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो यहाँ पे ये आंसर आ गया ट्वेंटी एट। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।